पुलिस की गाड़ी और गाड़ी में बैठे आजम खान अब सवाल ये कि आखिरकार अचानक से पुलिस आजम खान को लेकर कहा जा रही है भारी पुलिस फोर्स के बीच आजम खान कहा जा रही है समाजबादी पार्टी की वरिष्ट नेता आजम खान को लेकर पुलिस अचानक से सीतापुर जेल से बाहर निकली तो हर तरफ हडका मच गया भारे पुलिस फोर्स के बीच आजम खान को कैदी गाड़ी में बिठा कर सीतापुर जेल से बाहर निकारा गया जैसे ही पुलिस की गाड़ी थोड़ी से धीमी हुई, मीडिया कर्मी तुरंत गाड़ी के पास पहुँचे और पूछा गया कि कहा ले जाया जा रहा है आपको, लेकिन आजम खान ने कुछ भी नहीं कहा जैसे ही आजम खान को लेकर पुलिस जेल से निकली तो सवाल उपने लगे कि आखिरकार आजम खान को पुलिस वाले कहां लेकर जा रही है जानकारी मिली की सीतापुर जेल से आजम खान को रामपुर ले जाया जा रहा है जानकारी के मताबिक रामपुर की M.P.M.L.A. कोट में एक मुकदमे का फैसला आ जाना है इसी को लेकर कोर्ट में पेशे के लिए आजम खान को सीतापुर से रामपुर ले जाया जा रहा है जैसे ही पुलिस की गाड़ी में बैठे आजम खान के करीब मीडिया का कैमरा पहुचा और पूछा गया कि क्या आप कुछ कहना चाहेंगे तो आजम खान ने कहा तो कुछ नहीं लेकिन कैमरे के आगे सिर्फ हाथ हिलाते ही नजर आए बता जा रहा है कि रामपुर के डूंगरपुर इलाके में घर में घुसकर मारपीट के मामले में आजम खान के खिलाफ केस दर्ज हुआ था और उसी मामले को लेकर आज रामपुर MPML कोट फैसला सुना सकता है कोट में पेशे के लिए आजम खान को सीतापुर पुलस रामपुर ले जा रही है बता दे कि अब्दुल्ला आजम खान के जनम प्रमान पत्र के मामले में आजम खान सीतापुर जेल में बंध है वही आजम खान की बेटे अब्दुल्ला आजम खान और आजम खान की पतनी तन्जीम फातिमा भी अलग-अलग जेल में बंध है अब देखना होगा कि घर में घुज कर मारपीट करने के मामले में क्या फैसला आता है सीतापुर से अरविंद मोहन मिश्रा के रिपोर्ट यूपीता